राधिका ने खिलाए दिव्यांक के पापा के मेहमानों को आलू के छिलके के पकोड़े। जी हाँ दोस्तों, टीवी सीरियल Man ati Sunder के एपिसोड में आप देखेंगे जब राधिका फर्श पर बेहोश होकर गिर जाती है तब दिव्यम राधिका की काफ़ी देखरेख करता है। देखकर राधिका को बहुत अच्छा लगता है। कुछ देर के बाद राधिका छत पर कपड़े उतारने के लिए जाती है। बारिश आने के कारण कपड़े गीले हो जाते हैं। राधिका दुलारी से पूछती है कि कपड़े कहाँ पर सुखाने हैं। दुलारी अंदर सुखाने के लिए कह देती है। राधिका को लगता है कि दुलारी कमरे में सुखाने की बात कर रही है। दरअसल दुलारी उस वक्त फोन पर लगी हुई होती है और वो फोन पर ही बात कर रही होती है। राधिका को लगता है कि दुलारी ने उसके सवालों का जवाब दिया है। इसके बाद राधिका कमरे में ले जाकर कपड़े सुखाने डाल देती है। दिव्यम जैसे ही कमरे में आता है उसे बदबू आने लगती है। उसके बाद दिव्यम की नजरें कमरे में फैले हुए कपड़ों पर जाती है। दिव्यम राधिका के ऊपर गुस्सा करने लगता है। राधिका अपनी सफाई में दिव्यम को कहती है कि हम ये नहीं जानते थे कपड़े कहाँ फैलाने हैं। तभी दिव्यम कमरे में रूम फ्रेशनर छिड़क देता है। तभी दिव्यम को जोरों से खांसी उठने लगती है। दिव्यम की माँ दिव्यम के कमरे के सामने से निकल रही होती है। दिव्यम को खांसता हुआ देखकर वो कमरे में आ जाती है। जब कमरे में कपड़े फैले हुए देखती है तो राधिका के ऊपर गुस्सा करती है। दिव्यम को अपने साथ बाहर ले जाती है। कुछ देर के बाद दिव्यम के पापा सुजाता को आकर कहते हैं, हमारे कुछ क्लाइंट आने वाले हैं मीटिंग के लिए और तुम्हें उनके लिए अच्छा सा नाश्ता बनाना है। इस पर सुजाता हाँ कर देती है। तभी राधिका सुजाता की मदद करने के लिए कहती है, लेकिन सुजाता उसे मना कर देती है। तुम क्या जानती हो उनकी पसंद का, हमें पता है, और तुम बस इतना काम करना कि हमारी बेइज्जती मत होने देना। तभी सुजाता उनके लिए फ्रेंच फ्राई, पिज्जा और भी चीज़ें बना देती है। जब दिव्यम के पापा के क्लाइंट आकर बैठ जाते हैं, सुजाता उनके लिए नाश्ता लेकर आती है, लेकिन उनको वो नाश्ता खाने का मन नहीं होता, क्योंकि उनका ये कहना था कि हम ऐसा नाश्ता तो खाते रहते हैं, हमने सोचा था कि घर का कुछ अच्छा सा खाने को मिलेगा। तभी दिव्यम के पापा सुजाता को पकोड़े बनाने के लिए कहते हैं, लेकिन सुजाता मना कर देती है और वो बाहर से नाश्ता मंगवाने की बात करती है, लेकिन वो बाहर का नाश्ता भी मंगवाने से मना कर देते हैं। सुजाता ने इसलिए मना किया था क्योंकि घर का राशन खत्म था। तभी राधिका अपनी होशियारी से रसोई में जाकर आलू के छिलके के पकोड़े बना देती है। सुजाता उस वक्त राशन लेने के लिए बाहर चली गई थी। दिव्यम के ताया जी ने सोचा था कि मैं सुजाता की जाकर रसोई में मदद कर दूंगा, लेकिन जब वो राधिका को रसोई में पकोड़े बनाते हुए देखते हैं, वो राधिका से पूछती है कि तुम किस चीज़ के पकोड़े बना रही हो। राधिका उन्हें सब कुछ बता देती है। राधिका पकोड़े लेकर मेहमानों के सामने चली जाती है। तभी सुजाता रसोई में आकर दिव्यम के ताया जी को पकोड़े खाते हुए देखती है और उनसे कहती है कि पकोड़े किसने बनाए। तो ताया जी बताते हैं कि राधिका ने बनाए और वो ये भी बता देते हैं कि कैसे बनाए। सुनकर सुजाता पूरी तरह से गुस्से में आ जाती है। वहीं पर दिव्यम भी आ जाता है। राधिका जैसे ही रसोई में वापस आती है तब दिव्यम और सुजाता दोनों राधिका के ऊपर गुस्सा करते हैं। उसके बाद वही लोग पकोड़े के बारे में पूछते हैं कि ये कैसे बनाए और किसने बनाए, जिस पर सुजाता कहती है कि ये मैंने नहीं, राधिका ने बनाए। राधिका उन्हें बताती है कि हमने आलू के छिलके के पकोड़े बनाए हैं। सुनकर वो लोग चौंक जाते हैं। सुजाता, दिव्यम और उसके पापा को इस बात की फिक्र हो जाती है कि ये लोग कहीं हमारे साथ काम करने से मना ना कर दे। देखना ये होगा कि क्या राधिका के द्वारा बनाए गए पकोड़े उन लोगों को पसंद आएंगे। तो दोस्तों आपको क्या लगता है comment करके बताएं। जानकारी पसंद आई हो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.